नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे UP Fatafat की। देश भर में कोरोना वायरस का कहर अभी थमा नहीं है। वहीं बरेली में 300 बेड के अस्पताल से स्वास्थ्य कर्मियों का डांस का वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है, जिसमें डॉक्टर समेत कई कर्मचारी जमकर ठुमके लगा रहे हैं। वहीं वायरल वीडियो होने पर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी भी हैरान हो गए। अस्पताल में ठुमके लगाने वालों पर अधिकारी कार्रवाई करने से मुंह मोड़ते नजर आ रहे हैं। ग़ाज़ीपुर में सिपाही की मौत के मामले में नया मोड़ आया है। मामला खानपुर थाना क्षेत्र के रामपुर गांव का है, जहां कल एक खेत में पुलिस कांस्टेबल अजय यादव का शव लहूलुहान हालत में मिला था। पुलिस मामले की जांच कर रही थी। किसी दौरान आज पड़ोसी गांव इछवल में रहने वाली पुलिस सिपाही की प्रेमिका का शव भी उसके घर के बाड़े में लहूलुहान हालत में पड़ा मिला, जिसके बाद पुलिस छानबीन में जुटी हुई है और मामला ऑनर किलिंग का निकलकर सामने आ रहा है। मेरठ में बदमाशों के हौसले बुलंद है, जहां सरधना में कार सवार बदमाशों ने सारफा की दुकान को निशाना बनाया। कार सवार बदमाशों ने शीतल दुकान का चैनल तो काटने में कामयाब रहे। शटर काटते समय ट्रैक्टर ट्रॉली आने और पुलिस की गाड़ी आने से उन चोरों को भागना पड़ा। रामपुर में संयुक्त किसान मोर्चा किसान महापंचायत 1 मार्च को होने वाली है। रैली को लेकर किसान कमेटी ने जन जागरूकता अभियान चलाया और किसानों से अपील भी की है, जिसमें वो घर घर जाकर लोगों से जाने की अपील कर रहे हैं, जिसमें मौजूदा किसान नेता भूपेंद्र सिंह, राजा सिंह, कमलजीत सिंह, हरदीप सिंह आदि किसान नेता मौजूद रहे। रामपुर के थाना अजीमनगर क्षेत्र में अमरूद तोड़ने को लेकर युवक को लाठी डंडों से जमकर पीटा गया, जिसके बाद इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। परिजनों ने हत्या करने का गंभीर आरोप लगाया। पड़ोस के युवक जबरदस्ती पेड़ पर चढ़ गए थे। युवक के विरोध करने पर लाठी डंडों से उसे जमकर पीटा गया। युवक की मौत की खबर से घर में कोहराम मचा हुआ है। पूरे गांव में मातम है। पुलिस घटना की जांच पड़ताल में जुटी है। सिंगरौली जिले में इंसानियत को बेहद शर्मसार करने वाली वारदात सामने आई, जहां एक युवक ने 70 वर्षीय बुजुर्ग महिला के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया और फरार हो गया। मामला सामने आने के बाद नवागढ़ पुलिस ने तत्परता बरतते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। इटावा में अखिल भारतीय संगीत सम्मेलन का आयोजन महोत्सव 28 फरवरी को होगा। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित हिंदी सिनेमा जगत के मशहूर सिंगर कैलाश खेर की प्रस्तुति भी इसमें होगी। फिरोजाबाद में मंगलवार की देर शाम इनकम टैक्स अधिकारी बनकर प्रॉपर्टी डीलर के घर में लूटपाट की गई। हथियारों के बल पर परिवार को कमरे में बंधक बनाकर इस वारदात को अंजाम दिया गया। बदमाश हजारों की नकदी और एक पिस्टल लेकर फरार हो गए। पीलीभीत जनपद में जिलाधिकारी पुलकित खरे ने सीतापुर नेत्र चिकित्सालय का औचक निरीक्षण कर अस्पताल के कैंपस में सुधार और सौंदर्यीकरण के निर्देश जारी कर मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने के आदेश जारी किए हैं, जिससे गरीब जरूरतमंद लोगों की कम खर्च में बेहतर इलाज हो सकेगा। मथुरा में गोवर्धन पहुंची उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। गोवर्धन में गिरिराज महाराज की पूजा अर्चना करने पहुंची राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। गोवर्धन के दानघाटी मंदिर में भी राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने पूजा अर्चना की। मंदिर के सेवायत पुजारियों ने विधि विधान से पूजा करवाई। मंदिर के पुजारियों ने राज्यपाल को माला और प्रसाद भी भेंट किया।
संभल में पत्नी ने पति को शराब पीने से रोका तो गुस्साए पति ने घर में आग लगा दी। इससे घर में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। वहीं आग लगने के बाद घर में रखा गैस का सिलेंडर भी तेज धमाके के साथ फट गया। धमाका इतना तेज था कि मकान की छत भी उड़ गई। धमाका सुनकर आस पड़ोस के लोग मौके पर पहुंचे। कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। गनीमत रही कि इस हादसे में कोई हादसा नहीं हुआ। संभल के रजपुरा थाना क्षेत्र के कस्बा गांव का ही पूरा मामला। लखीमपुर खीरी में एसपी ने गुम हुई छात्राओं का पता लगा लिया है और जानकारी देते हुए कहा कि चारों छात्राएं एक साथ घर से निकली थी, लेकिन वो कॉलेज न जाकर एक साथ कपड़े बदलकर बस से उत्तराखंड टिहरी गढ़वाल जिले के मुनि रेती थाना इलाके में पहुंच गई, जहां से पुलिस ने उन्हें बरामद कर लिया है। पुलिस की छह टीमें लगातार छानबीन कर रही थी। एसपी ने पुलिस टीम को पच्चीस हजार का नाम भी घोषित किया। आगरा थाना एत्माद्दौला क्षेत्र के टेढ़ी बगिया सौफुटा रोड पर गुस्साए फास्ट फूड पर जमकर मारपिटाई हुई। पैसे के लेन देन को लेकर एक विवाद हो गया। फास्ट फूड कॉर्नर के वर्कर और मालिक ने युवक को जमकर पीटा। मारपीट की लाइव वीडियो भी सामने आई है, जिसको लगातार पुलिस जांच कर रही है। नोएडा पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने लूट डकैती करने वाले चार शातिर बदमाश गिरफ्तार किए हैं। शातिर चोर बदमाश लूट डकैती की योजना बनाते फेज थर्ड थाना पुलिस टीम के हत्थे चढ़ गए। चारों बदमाश चाकू की नोक पर घटना को अंजाम दिया करते थे। बंद कंपनी और घरों में घटनाओं को अंजाम देकर मौके से फरार हो जाते थे। बदायूं में मामूली विवाद में दो पक्षों में जमकर पथराव हुआ है। लाठी डंडे चले हैं। खूनी संघर्ष के चलते महिला समेत कुल सात लोग घायल बताए जा रहे हैं। दो की हालत गंभीर है, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बाकी लोगों को सीएचसी दातागंज पर भर्ती कराया गया। दातागंज कोतवाली क्षेत्र के पड़ेली गांव की पूरी घटना बताई जा रही है। संभल में आंगनबाड़ी केंद्र पर कुछ महिलाओं ने आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री पर पुष्टाहार में घी और दूध न देने का आरोप लगाते हुए हंगामा किया। यह महिलाओं का आरोप है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती मनमानी रूप से कार्य करती हैं, पात्रों तक सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं पहुंचता। हंगामे का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, लेकिन अभी तक अधिकारियों ने इसका कोई संज्ञान नहीं लिया। मामला संभल के कस्बा गांव का बताया जा रहा है। पीलीभीत में क्षेत्रीय यूनानी अधिकारी कार्यालय का जिलाधिकारी पुलकित खरे ने औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान क्षेत्रीय यूनानी अधिकारी सहित कई कर्मचारी अनुपस्थित मिले। कार्यालय में समुचित व्यवस्था न मिलने पर फटकार भी लगाई गई। अनुपस्थित कर्मचारियों का वेतन भी काटा गया। क्षेत्रीय यूनानी कार्यालय का पूरा मामला। मेरठ में badan singh badoo की सवा करोड़ की संपत्ति कुर्क की गई। डीएम ने आलीशान बंगले की जमीन और मलबा कुर्क करने का आदेश दिया था। बद्दो की जमीन पर सरकारी बोर्ड भी लगेगा। करीब दो साल से फरार है badan singh badoo. बद्दो के अवैध बंगले की कुर्की और ध्वस्तीकरण के बाद अब जमीन पर भी सरकारी कब्जा हो गया है। थाना टीपीनगर क्षेत्र के पंजाबीपुरा इलाके का ही पूरा मामला। चित्रकूट में एक पति ने अपनी ही पत्नी की धारदार हथियार से गला रेत कर निर्मम तरीके से हत्या कर दी। मामला रजापुरा थाना क्षेत्र के मऊतिर गांव का है। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं हत्या का कारण दोनों के परिजन दोनों के ऊपर अवैध संबंधों के कारण घटना होने की बता रहे हैं। वहीं पुलिस का कहना है कि आरोपी पति को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। और UP Fatafat में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Newz World India.